Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम Gaillardia के सीड कलेक्ट कर रहे हैं। तो सी Gaillardia जो होते हैं एक तरह से एनुअल प्लांट होते हैं। इनके एक प्लांट ख़त्म होते होते दूसरे प्लांट रेडी हो जाते हैं और फिर उन पे भी फ्लावरिंग होती है। तो इस तरह से ये प्लांट आपके गार्डन में साल भर रह सकते हैं, लेकिन इनके जो सीड होते हैं वो हमें अब के टाइम पे कलेक्ट कर लेनी चाहिए, ताकि इनके अगर प्लांट जो है बहुत ज़्यादा विंटर में ख़राब हो रहे हैं और इनके फ्लावर के साइज़ छोटे हो जाते हैं, तो हमें जो है हेल्दी seeds अभी कलेक्ट कर लेने चाहिए, ताकि अगर ये प्लांट हमारे नहीं बच रहे हैं तो हम फरवरी से इनका फिर से प्रोपगेशन कर सकते हैं। Gaillardia के प्लांट सीड से काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाते हैं, इनकी कटिंग भी लगती है, लेकिन सीड से काफ़ी सारे प्लांट बन जाते हैं। तो चलिए आज हम कलेक्ट करेंगे इस Gaillardia के seeds. तो इनके सीड भी थोड़े इनमें कंफ्यूजन होता है। seeds जो होते हैं दो तरह से होते हैं, तो कौन से seeds बेस्ट होते हैं वही मैं यहाँ पे दिखाऊंगी। तो देखिए, पहले इस तरह से खूबसूरत से फ्लावर खिलते रहते हैं इनमें, और भी इनमें कई कलर वगैरह आते हैं। तो फिर ये फ्लावर धीरे धीरे इस तरह से फेड होते हैं और फिर धीरे धीरे इनकी पत्तियाँ झड़ के इस तरह सा बॉल सा रह जाता है प्लांट पे। तो जब हम इसे थोड़ा सा क्रश करते हैं इस तरह से, तो इसमें से कुछ इस तरह से निकलते हैं। तो कई लोग इसे सीड समझते हैं, जो कि सीड नहीं होते हैं। यहाँ तक कि मैं आपको बताऊं कि मैंने एक बार ऑनलाइन सीड परचेज़ किए थे, तो उसमें भी कुछ इसी तरह के सीड आ गए थे, जिनमें से एक भी जर्मिनेशन नहीं हुआ। तो मैं आज आपको वही दिखाऊंगी कि हमें किस तरह के सीड रखने चाहिए। देखिए, इन्हें जब ये थोड़ा और ड्राई हो जाता है तो इसके नीचे नीचे जो है एक और बॉल जैसा निकलेगा। मैं इसे पूरा खाली करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इसके नीचे भी ये बॉल सा बना है। इसे भी हमें कुछ दिन तक धूप में छोड़ देना है प्लांट पे लगे हुए ही, तो ये भी थोड़ा ड्राई होगा और इसमें से सीड निकलते हैं। तो मैं इसे भी आपको कट करके दिखाती हूँ, और पहले मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो ये देखिए, ये है। अब मैं इसे आपको ओपन करके दिखाती हूँ कि सीड कहाँ होते हैं। और एक इसी तरह का ड्राई किया हुआ मैंने पहले से कट करके रखा है, तो मैं दोनों में ही आपको डिफरेंस दिखाऊंगी। तो इसे जब मैंने तोड़ा तो कुछ इस तरह के इसके सीड निकल आए। और अब मैं आपको वो दूसरा वाला तोड़ के भी दिखाऊंगी, तब फिर आप देखिएगा कि दोनों में क्या डिफरेंस है। अब मैं इसे तोड़ लेती हूँ। तो ये देखिए, इसे भी मैंने खोल लिया है। और अब आप इन सीड को और इन सीड को देखिए और आप बताइए कि इन दोनों में आपको क्या डिफरेंस लग रहा है। मैं आपको बताऊं, ये सीड जो है अभी भी कच्चे हैं। इनमें देखिए आप अभी तक सीड बनना स्टार्ट नहीं हुए हैं, यानी पके नहीं हैं। और ये जो है आप देख पा रहे होंगे, जो ड्राई वाला जो मैंने खोला है उसमें आपको ब्लैक ब्लैक सीड अलग ही दिख रहे हैं। मैं थोड़ा फोकस करके आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश कर रही हूँ।
तो ये देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे काफ़ी सारे ब्लैक ब्लैक से सीड। तो ये ओरिजिनल यानी अच्छे वाले सीड है और अगर हम इन्हें रख लेते हैं जो कि अभी तक ब्लैक नहीं हुए, ग्रीन ही है, तो ये जो है वो सही से जर्मिनेट नहीं होंगे। और इस तरह के अगर हम ब्लैक वाले निकाल के रखेंगे तो वो आपके सीड काफ़ी अच्छे से जर्मिनेट होंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी इंफॉर्मेशन Gaillardia के सीड कलेक्शन पे। उम्मीद है कि आप वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो थोड़ा सा भी काम का है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए और साथ में अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, कुछ इसी तरह से मैंने कोचिया के सीड कलेक्शन भी बताए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं वॉच किया तो प्लीज़ जाके वॉच करिएगा, काफ़ी हेल्पफुल होगा अगर आप कोचिया के सीड कलेक्ट करना चाहते हैं तो। और जो सीड अभी हमने Gaillardia के कलेक्ट किए हैं उन्हें फिर हमें थोड़ा सा सिनेमन पाउडर मिक्स करके और किसी एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रख देना है। Okay friends, bye, happy gardening.